चटपटी और मसालेदार खबरों के लिए सब्सक्राइब करें और बेल का आइकन दबाईए और हार एक न्यूस सबसे पहले पाईए बोचपुरी में एक के बाद एक सूपर हिट फिल्म देने वाली हाट अदाकारा आमरपाली दुवे के एक बयान ने सोशल मीडिया पर तहलका मचा दिया है जी हाँ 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 अदाकारा आमरपाली दुवे ने निरहुआ के साथ काम करने से इनकार कर दिया है जी हाँ दर्सकों की भारी डिमांड के साथ आमरपाली दूवे ने अब निरहुआ के साथ काम करने से इनकार कर दिया है एक खबर के मुताबित आमरपाली दूवे अब पवन सिंग की फिल्म वांटेड में मुख भुमिका में नजर आने वाली है काफी दिनों से भाउच फूरी फैंस आमरपाली दूवे को सोचल मीडिया पर या मैसेज कर रहे थे कि वो निरहुआ को छोड़ एक वार पवन सिंग के साथ फिल्म में नजर आए विसे इस खबरों से पता चली है कि वांटेड में आमरपाली दूवे को पवन सिंग के साथ रोमांस करते हुए नजर आने वाले हैं अगर ऐसा होता है तो पवन सिंग और आमरपाली दूवे की पहली फिल्म साथ होगी इन दोनों की जोडी का पहला गाना राते दिया बुता के पिया क्या क्या किया ने भोचपुरी दर्सकों को बहत जादा पसंद आया था और उनके डांस के का दिवाना हर कोई भोचपुरी दर्सक हो गया था इस तरीके से अधी देखा जाये तो इन दोनों की सूपर स्टार जोड़ी अधी भोचपुरिया बॉक्स आफिस पर आती है तो फिल्म को सूपर डूपर हिट होने से कोई नहीं रोग सकता है फिल्हाल वांटेट का स्टोरी पे काम जोड़ सोर से चल रहा है और म्यूजिक का काम भी काफी तेजी से चल रहा है आपको बताते चले कि आमरपाली दूबे अभी अपने आने वाली फिल्म निरहुआ चलल लंदन की शूटिंग नेपाल के खूप सूरत लोकेशन पर जोड़ सोर से कर रहे हैं इस फिल्म में आमरपाली दूबे के साथ तीनी शलाल यादब निरहुआ नजर आने वाले हैं